आम तोड़ने पेड़ पर चड़ी नैना धाकर पेड़ से गिरी तो बदवास में जामुन तोड़ने पेड़ पर चड़ी मुसकान गिरी दोनों के हाथ फ्रेक्चर खबस शिपुरी की जिलास्पताल से जहापस जिलास्पताल में 12 वर्षे बालिका को भरती कराए गया है बताना होगा कि बालिका अपने गाह में पेड़ पर आम तोड़ने के लिए चड़ी थी तब ही बालिका का पैर फिसल गया जिसके कारण बालिका नीचे गर गई और उसका हाथ फ्रेक्चर हो गया जिलास्पताल में बालिका का इलाज जारी है जानकारी के अनुजा नैना धाकर पिता सुभरन धाकर उम्रा बारा साल निवासी ग्राम धामुरा थाना पोहरी अपने गाह में पेड़ पर आम तोड़ने के लिए चड़ गई थी जो इसके बाद बालिका का पेड़ पर से पैर फिसल गया और वो घाल हो गई आसपास के लोगों ने जब परिजन को सूचना दी तो परिजन जिलस पताल लेकर पहुंचे जहां पर बालिका का हाथ फ्रेक्चर बताय जा रहा है उसका लाज जारी है तो वहीं दूसरा मामला बदवास से सामने आया है जहां पर मुस्कान धाकर पिता मोहन सिंग धाकर उम्र 9 साल निवासी बदवास जामुन तोड़ने के लिए पेड़ पर चड़ी थी तब ही पेड़ की डाली तूट गई जिसके कारण बालिका नीचे गिर गई और बालिका फ्रेक्चिर हो गया क्या नाम है आपको अनिव क्या होगे आपकी बच्ची को क्या आपकी लड़की को क्या हो गया है ने लटनान कि पेर आब केरे फे चड़ गई जामून पर जामून पर जामून पर जामून तो अब क्या करने तो वह तो ऑफे आदा डाली तोट गई को चोट कहां पर आई इसको कर्या पर आध पैक्षे टाए